हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं रिसेंटली Ministry of Railways ने Rail Kaushal Vikas Yojana इसको लॉन्च किया है। तो आप नाम से ही पता लगा सकते हैं कि ये जो है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, इसके तहत इसके अंदर इसको लॉन्च किया गया है। तो हम यहाँ पे प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के बारे में भी डिस्कस करेंगे। इसकी जो तीसरा जो वर्जन आया था रिसेंटली 2021 में, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। Ministry of Railways ने यहाँ पे जो ये Rail Kaushal Vikas Yojana इसको लॉन्च किया है, इसके मेन फीचर्स क्या क्या है डिटेल में इसको डिस्कस करेंगे और स्किल डेवलपमेंट के लिए अलग-अलग गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो देखिए फ्रॉम स्कीम्स या फिर गवर्नेंस पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, तो इस वीडियो को एंड तक बिल्कुल देखते रहिएगा। और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलते रहे। और इस वीडियो का जो नोट है आपको हमारी वेबसाइट में मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने वेबसाइट का लिंक दे दिया है, वहां से आप उसको फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो रिसेंटली Ministry of Railways ने Rail Kaushal Vikas Yojana इसको लॉन्च किया है। तो इसको लॉन्च किया गया है अंदर प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। तो जाहिर सी बात है कि ये एक स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम है जिसमें जो भी युवा है, जो यूथ है, उनको स्पेशली यहाँ पे फोकस किया जाएगा कि जो भी रेलवे से रिलेटेड जॉब्स है उनके लिए उनकी स्किल डेवलपमेंट जो है उनको की जाएगी। तो मेनली यहाँ पे चार ट्रेड्स में फोकस किया जाएगा, स्पेशली जो इलेक्ट्रिशियन है, वेल्डर है, जो मशीनिस्ट है या फिर जो फिटर्स है, उनको यहाँ पे ज्यादा प्रावधान दी जाएगी। अलग-अलग जो जोनल रेलवेज है भारत में, जैसे कि जानते हैं कि इंडियन रेलवेज के अंदर एट रेलवे जोन है यहाँ पे, और अलग-अलग जो प्रोडक्शन यूनिट के तहत यहाँ पे स्किल्स की ट्रेनिंग दी जाएगी। और मेनली देखा जाएगा कि रीजनल डिमांड कैसी कैसी है, अलग-अलग जगहों पे कैसे डिमांड है उसको देख के और उसके नीड्स को असेसमेंट करके दी जाएगी यहाँ पे। तो जो भी ट्रेनिंग यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगी, यानी कि जो अप्रेंटिस दी जाएगी, अप्रेंटिस एक्ट 1961 के तहत यहाँ पे दी जाएगी। छोटी-छोटी बात है देखिए स्कीम से रिलेटेड आपको याद रखनी है, क्योंकि किसी भी एंगल से आपको प्रश्न यहाँ पे पूछे जा सकते हैं। स्कीम्स जब भी आप आ, कोई भी स्टडी करेंगे उनके स्पेशल जो स्पेशलिटी है उसको हमेशा याद रखिएगा। मेन बेनिफिशियरीज क्या क्या है यहाँ पे, कौन सी कौन सी टारगेट ग्रुप्स है, उसको बहुत ही डिटेल में कभी-कभी पूछा जा सकता है। इनफैक्ट अगर मेंस में भी आप आंसर लिख रहे हैं तो ऐसे पॉइंट्स को मेंशन करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो मेनली यहाँ पे यूथ जो है उनको टारगेट किया गया है अलग अलग ट्रेड्स। तो क्वालिटेटिव इंप्रूवमेंट यानी कि जो यूथ यहाँ पे ट्रेनिंग लेंगे उसके बाद उनकी क्वालिटी जो क्वालिटी होगी उनको इंप्रूव करना है। नेक्स्ट तीन साल तक पचास हजार कैंडिडेट्स को यहाँ पे ट्रेन करने का प्लानिंग है। बेनिफिशियरीज कौन से कौन से होंगे यहाँ पे, जो टेंथ पास यानी कि दसवीं पास मिनिमम और जिनकी आयु 18 से लेकर 35 साल तक होंगे उन लोग उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन देखिए ये जो है एक स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम है, इसमें जब आप कोई भी व्यक्ति ट्रेनिंग कर लेंगे तो डेफिनेटली उनको रेलवे से रिलेटेड जॉब मिलने में आसानी होगी या प्रेफरेंसेस दी जाएंगी। लेकिन कोई भी पार्टिसिपेंट यहाँ पे ये नहीं क्लेम कर सकता है कि हम लोगों ने ट्रेनिंग ली है और हम लोग को ऑन that basis railways में जॉब चाहिए, तो ये यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है। तो इसी के साथ हम लोग प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना भी स्टडी कर लेते हैं, क्योंकि इसके अंदर ही Rail Kaushal Vikas Yojana लॉन्च की गई है। तो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना इसको लॉन्च किया गया था 2015 में एक फ्लैगशिप प्रोग्राम के तहत अंदर ministry of skill development and entrepreneurship. तो मेनली देखिए यहाँ पे प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना में जो भी युवा है उनको ट्रेनिंग करके उनकी जो प्रोडक्टिविटी है उसको एनलार्ज करना, उसको इंक्रीज करना इसका मेन मकसद था यहाँ पे। इससे ट्रेनिंग और सर्टिफिकेशन जो है इसमें भी दी जाएगी, सर्टिफिकेशन भी दी जाएगी यहाँ पे। तो मेनली प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 1.0 जो पहला इंस्टॉलमेंट था यहाँ पे 24 लाख युवा को जो है ट्रेन करने का टारगेट था, ओवर 19 लाख जो ट्रेनीज को यहाँ पे ट्रेन किया गया था। दूसरा वर्जन जब प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का आया था 2016 से लेके 2020 तक का ये जो टाइम फ्रेम में, और उसमें बजट में एलोकेट की गई थी 12,000 करोड़, और उसमें चार सालों में यानी कि 2016 से लेके 2020 तक 10 मिलियन युवा को जो है ट्रेन करने का प्लानिंग की गई थी यहाँ पे। तीसरा इंस्टॉलमेंट जो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 3.0 इसको लॉन्च किया गया था 2021 में, ताकि इंडिया की जो यूथ है उनको एम्पावर किया जा सके, उनकी जो स्किल्स है एम्प्लॉयबल तरीके से उन लोग को बढ़ाया जा सके, ताकि ऑन डेट बेसिस उन लोग को अपने स्किल्स में जॉब मिलने आसानी हो, और उसके लिए लगभग 300 स्किल कोर्सेस अवेलेबल करवाया गया था। तो ये प्लानिंग किया गया था कि 2020 से लेकर 2021 तक 8 लाख कैंडिडेट्स को ट्रेनिंग की जाएगी और उसके लिए लगभग 948 करोड़ यहाँ पे जो है एलोकेट की गई थी। छोटी छोटी ऐसे पॉइंट्स है आपको यहाँ पे ध्यान देके रखना है। अगर ये 948 करोड़ को आप अगर 950 करोड़ अप्रॉक्स भी लिखेंगे तो तब भी चल जाएगा, लेकिन क्या होगा कि ऐसे चीजों को आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट डिस्कस करेंगे स्किल डेवलपमेंट के लिए गवर्नमेंट ने कौन सी कौन सी इनिशिएटिव ली गई है यहाँ पे। पहला अगर बात करेंगे हम लोग नेशनल करियर सर्विस प्रोजेक्ट, देन संकल्प स्कीम जो है, skills acquisition and knowledge awareness for livelihood जो है। देन अगर बात करेंगे स्ट्राइव जो skills strengthening for industrial value enhancement scheme जो है, कौशल आचार्य अवार्ड्स इसको भी इनिशिएट किया गया था। श्रेयास स्कीम जो है बहुत ही चर्चे में थी ये, scheme for higher education youth in apprenticeship and skills, higher education से रिलेटेड इसमें महत्व दी गई थी। असीम पोर्टल जो है इसमें मेनली जो है एम्प्लॉयर और जो एम्प्लॉय है उनको यहाँ पे आपस में ढूँढने के लिए यहाँ पे इसको स्टार्ट किया गया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Atmanirbhar skill employee employer mapping, skill certification course start किया गया था और युवा यूथ स्किलिंग इनिशिएटिव। तो ये सब एक्चुअली मैंने इसलिए मेंशन किया गया है कि बाय चांस आपको अगर ऐसे प्रश्न मेंस में पूछे गए तो एटलीस्ट आप इन इनिशिएटिव्स के नाम भी अगर मेंशन करेंगे तो आपको काफी अच्छे मार्क्स मिलने की संभावना है। तो ये था हम लोग का complete analysis regarding the ministry of railways जिसने रेल कौशल विकास लॉन्च किया है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तहत। तो आशा करते हैं इससे आपको बहुत कुछ चीजें सीखने को मिला होगा। और ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगे इसको प्लीज लाइक कीजिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए, इसको शेयर कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियो बनाने के लिए हम लोग को बहुत ज्यादा मेहनत और रिसर्च की जरूरत होती है और आप लोग का सपोर्ट हम लोग को बहुत ज्यादा इंस्पायर करता है और भी हार्ड वर्क करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, देखते रहिए Study Rise, take care, thank you and जय हिंद।